27% of Americans buy groceries on loans.
क्या बात है
Saudi Arabia और ईरान के बीच जो रिलेशन नॉर्मल हुए, ये भारत ने मीडिएट किया, चाइना ने नहीं किया। कोई नहीं बताएगा कि मिडिल ईस्ट मेजॉरिटी क्रिश्चियन और ज्यूइश था, उतना पीछे कोई नहीं जाता है।
कि जब Israel पर अटैक होता है तब कोई भी ह्यूमन राइट्स की बात नहीं करता, पर जब Israel अटैक का जवाब देता है तब अभी पूरी दुनिया की मीडिया ह्यूमन राइट्स की बात कर रही है। तो क्या ह्यूमन राइट्स सिर्फ पैलेस्टाइन के लिए है, Israel के लिए नहीं है?
Now Russia is going to be one of the richest country after the financial reset, क्योंकि मैक्सिमम नेचुरल रिसोर्सेज उसके पास।
Really? नमस्कार अंकित जी, फिर से एक बार वेदनम में आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
नमस्ते।
आज हम अंकित जी से बात करेंगे कनाडा के ऊपर, Israel के ऊपर, सऊदी अरब, श्रीलंका, मालदीव्स और पूरा geopolitics के किस तरह से India पर अभी की परिस्थितियां असर कर रही हैं। सबसे पहले अंकित जी, मैंने कल आपका बहुत इंटरेस्टिंग ट्वीट पढ़ा। आपके वैसे सारे ट्वीट इंटरेस्टिंग ही होते हैं। global hunger index के बारे में आपका ट्वीट था, उसके बारे में कुछ बताइए।
देखिए, ये जो पूरा वेस्टर्न टेम्पलेट है रैंकिंग देने का, उसमें बहुत स्पेसिफिक, अगर आप global hunger index की बात करेंगे तो आपको समझ आएगा कि एक पूरा नरेटिव चलता है कि there is a starvation, massive starvation, उसकी वजह से डेथ्स होनी है और उसी के चलते बहुत सारा वेस्टर्न फंडिंग यहाँ पे होता है एनजीओज का, वही राइस बैक क्रिश्चियन कन्वर्जन के लिए।
हम्म हम्म ओके
तो पहले नरेटिव इसी रैंकिंग से स्टार्ट होता है कि आपका रैंकिंग ख़राब है,
हम्म
people are dying because of starvation, और जब वो नरेटिव फैल जाता है उसके बाद they are able to channelize the funding to the NGOs, वहाँ से फिर ये पूरा राइस बैक कन्वर्जन शुरू होता है।
okay
अब आप जान के चौंक जाएंगे कि श्रीलंका और पाकिस्तान का रैंकिंग हमसे बेटर है,
एग्जैक्टली, मैंने वही पढ़ा।
और फैक्ट ये है कि हमने श्रीलंका को सप्लाईज दी है। <laughs> तो ये जो पूरा बदमाशी है, एक खेल चलता है और इसमें कहीं भी वो लोग क्राइटेरिया में वो कवर नहीं करते।
<laughs>
जैसे अभी अब आप अमेरिका का स्टेटस देखो तो 27% पॉपुलेशन अभी लोन लेती है फूड परचेज के लिए, जो भारत 27% of Americans buy groceries on loans, on EMIs, on credit card, ठीक है, जो भारत में शायद मतलब आप सुन भी नहीं सकते किसी ने लोन लिया हो फॉर परचेजिंग फूड।
क्या बात है, 27? एब्सोल्युटली।
तो ये कहीं भी वो क्राइटेरियाज में कवर नहीं करते, ना ही फूड स्टैम्प्स कवर करते हैं जो वेस्ट में दिए जाते हैं, ना इनकम सिक्योरिटी और वो सोशल बेनिफिट्स कवर होते हैं। तो एक पूरा कार्टेल है, क्योंकि उन्हीं के क्राइटेरिया के हिसाब से पता नहीं जो भी गलत वो इस्तेमाल करते हैं रैंकिंग। ना सिर्फ ये, इवन अगर आप उनका फूड का क्राइटेरिया देखोगे तो They will put veg जो मीट और ये सब दैट टाइप ऑफ फूड। जबकि आप जानते हैं कि भारत में इतनी डाइवर्सिटी है सीजन, क्लाइमेट, रीजन वाइज कि हर एक का डाइट का जो इंग्रेडिएंट्स हैं सबका अलग अलग है, राइट।
अलग अलग है।
तो आप कोई ये वन साइज फिट्स ऑल जो वेस्टर्न uh, जो विंटर क्लाइमेट बेस्ड कंट्रीज है उस पर से आप क्राइटेरिया बनाओगे तो ऐसे ही कार्टून जैसे इंडेक्सेस निकल के आएंगे।
मतलब ऐसी चीजों में भी कॉन्स्पिरेसी छुपी हो सकती है।
जी, बहुत बड़ी कॉन्स्पिरेंसी है। व्यूअर्स को जानना ज़रूरी है कि हमारे जो फार्म लॉज का रिफॉर्म्स था उसके प्रोटेस्ट में बहुत सारी वेस्टर्न कंट्रीज़ की फंडिंग थी और वो क्यों फार्म लॉज रुकवाना चाहते थे, तो हमें समझना है कि आ, सारी हमारी एग्रीकल्चर सेक्टर की जो लैंड थी उसको तुड़वा में तुड़वाने में इनका बहुत बड़ा रोल था वेस्टर्न एजेंसीज का।
हम्म। ओके। हम्म।
जो इंडिविजुअलिज्म, फेमिनिज्म, प्राइवेसी वाला वेव चलाया उन्होंने फिफ्टी, सिक्सटी, सेवेंटीज़ में ज़मीन तोड़वाने में एग्रीकल्चर की, क्योंकि सबने अपना फैमिली का शेयर मांगा और अर्बन सिटीज़ में आए।
हम्म। ट्रू।
उसी में ये एग्रीकल्चर सेक्टर पूरा डिस्ट्रॉय हुआ, प्रॉफिटेबिलिटी और प्रोडक्टिविटी।
हम्म।
आप जानते हैं कि स्मॉल एकड़ ऑफ लैंड में कितना यील्ड आएगा, ठीक। तो उनको डर लगता है कि अगर एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स आ गए तो वापस लैंड कंसोलिडेट हो जाएगी।
हम्म। हम्म।
और आप जानते हैं कि लास्ट 1800 साल जो ह्यूमन बींग्स का मेन इकोनॉमिक एक्टिविटी रहा was related to farming, food processing और वही कोर सेक्टर्स एंटरप्रेन्योरशिप वाले, ठीक।
हम्म।
उसी में हमने 27% world जीडीपी दिया।
<laughs>
तो उन्हें ऑब्वियस है कि उन्होंने फार्म प्रोटेस्ट में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन था उनका। अब इतना बड़ा कैच 22 है यहाँ पे।
हम्म।
अ, अगर जो ये स्टेटस को है अभी पोजीशन वो चलती है तो फिर प्रॉब्लम ये है कि एमएसपी पे गवर्नमेंट को बाय करना पड़ेगा स्टॉक फार्मर्स से, और फिर, फिर वो जो मैसिव स्टॉक है you will have to distribute food security scheme में, तो उनका दूसरा जो ऑब्जेक्टिव है कन्वर्जन वाला वो नहीं हो पाता।
ठीक है। ट्रू।
तो दोनों बाजू प्रॉब्लम है कि अगर फार्म लॉज हो गए तो फिर जीडीपी में आप टॉप कर जाओगे
<laughs> ट्रू, जो वो चाहते नहीं है।
जो नहीं चाहते, और फार्म लॉज नहीं होने दिए तो एमएसपी पे बाई करके फूड सिक्योरिटी करना पड़ेगा। लोगों को चाहिए या नहीं चाहिए आपको डिस्ट्रीब्यूट करना ही पड़ेगा, इतना ज़्यादा आपने बाई करके रखा है फार्मर्स से, तो फिर आपका राइस बैग का कन्वर्जन का प्रॉब्लम है।
ट्रू, ट्रू। <laughs>
<laughs> तो this is what the problem with those countries is.
Ankit ji, मैं आपका जैसे ये ट्वीट देख रहा था तब मैं दूसरी एक चीज देख रहा था जो ट्रेंड कर रही थी, ये जो अभी India और पाकिस्तान का मैच हो रहा है, लोग इस पर भी अपना बहुत ज्यादा विरोध जता रहे हैं। क्या आपको लगता है कि इस मैच के पीछे भी गवर्नमेंट ऑफ India का कोई बड़ा प्लान है?
देखिए, प्लान तो I I am not privy to क्या इंटरनल उनका होगा, बट जो सिग्नल्स मुझे पकड़ में आ रहे हैं रिसेंटली, अगर आपने जयशंकर जी का जो स्टेटमेंट उन्होंने आपकी अदालत में दिया जब पीओ के रिलेवेंट क्वेश्चन उन्हें पूछा गया, तो उनके आंसर में ये था कि Pakistan is also changing internally.
हम्म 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 हम्म
तो मुझे नहीं लगता कि कोई पब्लिक सुधर गई होगी या डी रेडिकलाइज हो गई होगी, बट मेरा अंडरस्टैंडिंग ये है इस स्टेटमेंट पर से कि कुछ कुछ बैक चैनल में गिव एंड टेक शायद हुआ हो।
<laughs> हाँ, ओके,
तो हो सकता है ऐसा, क्योंकि अब बहुत रिसेंटली ये दिखाई दे रहा है कि unidentified assailants are killing terrorist which are wanted, जो हमारे लिस्ट में है, डोजियर की लिस्ट में।
true, पाकिस्तान में ही,
हाँ, तो हो सकता है, because देखो आप एक बात समझें कि अगर तो पाकिस्तान गवर्नमेंट वो टेररिस्ट को पकड़ के हैंड ओवर करेंगे भारत को ऑफिशियली, तो फिर तो they will have to face a backlash in their own country.
in their own country. True
तो हो सकता है कुछ अंडरस्टैंडिंग हो कि हमारे क्रिकेट को आप थोड़ा रिवाइवल करवाएं, सामने हम आ, कुछ आ, जो अनआइडेंटिफाइड असेलेंट्स को फ्री हैंड दे।
<laughs> true. Ankit ji, अभी का सबसे चर्चित सवाल ये है कि अभी Israel पर अटैक हुआ, जैसे ही अटैक होता है मोदी जी Israel को सपोर्ट करते हैं ट्वीट के माध्यम से, और सऊदी सपोर्ट करता है पैलेस्टाइन को। तो इसमें सवाल ये उठता है कि अभी हमारा सऊदी के साथ बहुत ही एक बड़ा इकोनॉमिकल कॉरिडोर के बारे में पूरा एक चर्चा चल रहा है, क्या हमारे और सऊदी के रिलेशन को इससे कोई कुछ हो सकता है क्या?
देखिए, पूरा जो मिडिल ईस्ट है, धीरे धीरे पूरे मिडिल ईस्ट में ये अवेकनिंग आ चुकी है कि अगर इकोनॉमिकली सरवाइव करना है तो डी रेडिकलाइजेशन प्रोसेस होना ही होगा, चाहे वो कितना भी पेनफुल हो क्यों ना हो।
हम्म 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 ठीक है, हम्म
तो ह्यूमन डेथ कहीं भी होती है, चाहे हमास के साइड हो, पैलेस्टीन के साइड हो या Israel में हो, everybody is pained by that, right.
हम्म hmm
तो वो सेंटिमेंट तो यूनिवर्सल है। बट uh, हमें ये समझना है कि अगर वो इकोनॉमीज को सर्वाइव uh, करना है पोस्ट क्रूड ऑयल world, जो अब थोड़ा ही स्टॉक उनका बचा है या रेलेवेंस बचा है पंद्रह बीस साल का, जो मुफ्त में ज़मीन से निकलता है, और लकीली हमारे पड़ोसी को ऐसा कुछ निकला नहीं फ्री में, तो आ, अगर तो वो सरवाइव होना है तो सोसाइटी को डाइवर्सिफाई करना पड़ेगा, और अगर सोसाइटी को डाइवर्सिफाई करना है तो वो रिलीजियस डॉक्ट्रिन का रिफॉर्म इनएविटेबल है।
ठीक है, <laughs> हम्म ठीक है।
अगर वो डॉक्ट्रिन आपको रिफॉर्म करना है तो ये जितने भी वायलेंट एलिमेंट्स हैं, पहले आपको वो मैस पूरा क्लीन अप करना पड़ेगा।
हम्म।
तो आपने जो बताया कि प्राइम मिनिस्टर ने ऑफिशियली जो दो ट्वीट्स डाली थी और दोनों ट्वीट में भारत स्टैंड्स विथ Israel बहुत क्लियर है, और हमारे एमईए ने भी बताया कि this is a terrorist attack, तो स्टैंड बहुत क्लियर है हमारा।
ट्वीट किया, यस, Israel, right
uh, पर उसके बाद आपने देखा हो एमईए का स्टेटमेंट भी आया जो पैलेस्टीन के बारे में टू स्टेट सॉल्यूशन की बात की गई।
राइट,
तो व्यूअर्स को सबसे पहले समझना ये ज़रूरी है कि यहाँ पे कोई कॉन्ट्राडिक्शन नहीं है दोनों में, ये दोनों चीज़ों में।
हम्म
क्यों नहीं है? क्योंकि भारत ने कभी जो ग्रुपिज्म वाली geopolitics है कभी करी ही नहीं है।
हम्म
तो कुछ इश्यूज पे हम Israel की फेवर में वोट देते हैं जब भी कोई रेजोल्यूशन आता है किसी इंटरनेशनल बॉडी में। कुछ इश्यूज में हम जब जैसा ये वन टू स्टेट वाला सॉल्यूशन की जो बात है उसमें हम पैलेस्टीन को सपोर्ट करते हैं।
ठीक है।
और इसके पीछे कोर रीज़न ये है कि कश्मीर वाला जो मामला है उसको हम ग्लोबल जिहाद के साथ जोड़ के नहीं देखते, उसे हम एक टेरिटोरियल प्रॉब्लम मानते हैं जो एक इलीगल ऑक्यूपेशन है लैंड का।
हम्म ठीक है, ट्रू,
हम नहीं मानते कि वहाँ कोई ग्लोबल जिहाद चल रहा है, वहाँ कोई हमास या अलकायदा या तालिबान, उनका कोई लोकल स्टैंड आई है वहाँ पे उस इशू में। तो तो ये डाइसेक्ट करना बहुत ज़रूरी है इशू वाइज। तो that is what the normal policy is और वही कंटिन्यू हो रही है। जहाँ तक सवाल सऊदी अरेबिया का है, तो जब तक ये डी रेडिकलाइजेशन का प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो जाता तब तक as a leader of Islamic world उनका जो स्टैंडर्ड पॉलिसी सेट है उसी हिसाब से they are giving official statement.
हम्म
But आपने पहले ये समझना है कि सऊदी अरेबिया और ईरान के बीच जो रिलेशंस नॉर्मल हुए, uh, मेरा अंडरस्टैंडिंग ये है कि ये भारत ने मीडिएट किया, चाइना ने नहीं किया है।
ओके,
तो this is my human body language.
पर इंटरनेशनल मीडिया तो चाइना को ही मीडिएटर बता रहा है।
जी, ये मेरा ह्यूमन बॉडी लैंग्वेज रीडिंग है कि ये मीडिएशन भारत ने किया है दोनों कंट्रीज के बीच, और इनफैक्ट दोनों फॉरेन मिनिस्टर्स चाह भी रहे थे भारत आके एक इवेंट हो और डिक्लेयर हो, बट वो इनवाइट्स फिर कैंसिल कर दिए गए।
ठीक है,
This is my understanding.
Okay.
और फिर इराक में कुछ मीटिंग्स हुई, उसके बाद ये डिसीजन लिया गया कि ये क्रेडिट चाइना को जाएगा, जो भी उसके पीछे जियोपॉलिटिकल स्ट्रैटेजी रही हो।
हम्म।
This is purely my understanding, मैं डिस्क्लेमर दे दूं because there is no any headline और any media thing backing this.
True. <laughs>
और ये ज़रूरी इसलिए भी था कि जब भी ईरान और Israel के बीच मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट हो तो सऊदी अरेबिया को उसका कुछ नुकसान ना पहुंचे।
हम्म।
तो इसके लिए दोनों के बीच, सऊदी अरेबिया और ईरान के बीच टाइज नॉर्मल होना was a pre condition before Israel Iran conflict begins.
क्योंकि इनडायरेक्टली तो ईरान भी इस कॉन्फ्लिक्ट में है।
जी बिल्कुल, बिल्कुल है। तो सऊदी अरेबिया और यूएई जो है, अगर टाइज सेट नहीं होती ईरान के साथ तो जब अब कॉन्फ्लिक्ट होगा तो उनको भी कुछ ना कुछ झेलना पड़ता एक्शन ईरान का।
हम्म। ट्रू, ट्रू, ट्रू,
अब वो बच गए हैं क्योंकि उनका रिलेशन सेट हो गया है ईरान के साथ, ठीक। तो आ, मुझे लगता है कि नेतन्याहू जिस प्रकार की बर्बरता हुई है हमास के द्वारा, जिस प्रकार का टेरर अटैक, मुझे लगता है कि नेतन्याहू क्लीन अप करेंगे पूरा मैस, चाहे वो गाज़ा में हो, वेस्ट बैंक में हो और उस रीजन में, और पूरा का पूरा क्लीन कर देंगे। और आप जानते ही हैं ये जिहाद is enemy of economics, ठीक है।
true, true.
तो Israel वाला पोर्शन क्लीन अप होगा। और सबसे बड़ा फिर लास्ट ये जो इकोनॉमिक कॉरिडोर के सक्सेस के लिए ज़रूरी है, which is Saudi Arabia के अंदर का मैस क्लीन होना।
हम्म,
तो जो मैं प्रेडिक्शन भी बताता हूँ कि it will be a Jewish majority, वो मैं इसलिए बताता हूँ कि जो भी मैस क्लीन अप होना है उसमें जो भी इनपुट्स लगेंगे, चाहे मिलिट्री वाइज हो, एब्राहमिक रिलीजन वाइज हो, या डिफेंस और सिक्योरिटी वाइज, इंटेल वाइज हो, वो सारा Israel का ही सपोर्ट एम एम बी एस को मिलेगा।
हम्म, लगेगा।
क्योंकि इंटरनल क्लीनअप के लिए I don't think UAE has that capacity.
True.
Bharat will not involve in that. जहां तक uh, भारत का रोल है, that is limited to मंदिर, आयुर्वेद एंड योग, डी रेडिकलाइजेशन के लिए।
हम्म, हम्म,
लेकिन जो रेडिकल वायलेंस के ऊपर नकेल जो कसनी है एमबीएस को, उसमें सपोर्ट मुझे लगता है Israel के अलावा और कोई नहीं कर सकता।
ठीक है।
और एक पूरा हिस्ट्री भी रहा है जो जूइश रिलीजन के साथ उनका ज़्यादा है।
मैं मैं उस पर ही आने वाला था।
जी।
अंकित जी, हमारे पिछले पॉडकास्ट में हमने कहीं ना कहीं अब्राहमिक रिलीजन्स के बारे में बात की, आपने अभी जिहाद के बारे में बात की, तो उस पर मेरे दो सवाल हैं। पहला, हमारे दर्शकों के लिए आप थोड़ा ये जो पैलेस्टाइन और Israel का इश्यू है वो क्यों है, किस चीज को लेके है, वो थोड़ा ब्रीफ में बता सके तो प्लीज।
तो एक तो पूरा मैप्स वाला नैरेटिव चल रहा है कि ये पैलेस्टाइन की भूमि थी, ठीक है, तो ये बहुत ही बड़ा गलत नैरेटिव है और उसमें कुछ इमेजेस भी घूम रही है कि पहले इतना ग्रीन रीजन था, अब इतना ही ग्रीन रीजन बचा है।
ठीक है। हम्म
तो उसमें वो कभी भी पूरा पिक्चर नहीं बताते, कोई नहीं बताएगा कि मिडिल ईस्ट मेजॉरिटी क्रिश्चियन और ज्यूइश था, उतना पीछे कोई नहीं जाता है।
हम्म ट्रू।
तो आप खाली थोड़े पीरियड का मैप बना के नैरेटिव चलाते हो। तो बेसिकली ज्यूइश और क्रिश्चियन लैंड है ये सारी, और वो इस्लामिक पूरा इन्वेजन होके कन्वर्जन हुआ, ठीक है।
हम्म ओके।
और कन्वर्जन का प्रोसेस भी बहुत क्लियर है। अगर मैं दर्शकों को एकदम ग्राउंड लेवल आइडिया दूं कि कैसे होता है, तो सपोज एक रोड है जहाँ पे दस शॉप्स है, देर आर टेन शॉप्स, तो वहाँ पे एक शॉप परचेज होगी बहुत हाई प्राइस पे, ठीक है, वहाँ पे रेडिकल जो कम्युनिटी है वो एंटर होगी, फिर जो है एक और शॉप परचेज होगी, फिर छः आठ महीने के बाद वहाँ वायलेंस शुरू होगा, फिर बाकी की आठ शॉप उनको पैनिक सेलिंग में मिल जाएगी आफ्टर द वायलेंस.
हम्म ओके। हम्म ट्रू।
इसी तरह 56 कंट्रीज बनी है,
<laughs> कहीं ना कहीं वो थोड़ा पैटर्न हमारे वहां पे भी दिखता है।
ठीक है। वेल, अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व करोगे तो uh, 1971 के फियाट डॉलर के बाद ये बहुत ही बड़ा है, क्योंकि जो मैंने बताया कि फर्स्ट प्रॉपर्टी बहुत एक्सपेंसिव परचेज होती है, ठीक है।
ट्रू। हम्म
और uh, हमें ये भी समझना है कि internally with in the community भी फॉर्मूला है 90 प्लस फाइव प्लस फाइव का। तो जो हमास का जो टेरर अटैक हुआ, जो टेरर अटैक खुद करते हैं, that is five percent of their total population. जो सबसे, मैं मानता हूं सबसे ज्यादा ऑनेस्ट ट्रूथफुल मुसलमान, ठीक है। uh, दूसरा फाइव जो है, जो एलिट वर्ग आता है, लाइक बड़े बड़े सेलिब्रिटीज जो जानते सब कुछ हैं लेकिन चुप रहेंगे, ठीक है। uh, और सबसे जो डेंजरस है विच इज़ नाइन्टी परसेंट, जो फाइव परसेंट टेरर अटैक में मर जाते हैं, उनके मर जाने के बाद जो पैनिक सेलिंग होती है उसमें पूरा एरिया परचेस कर लेते हैं, that ninety percent is the most dangerous one.
तो ऐसे 56 कंट्रीज बनी है, 90 प्लस 5 प्लस 5।
आपने जिहाद की बात की, ये पूरे अटैक में एक चीज पूरी दुनिया ने देखी कि जब Israel पर अटैक होता है तब कोई भी ह्यूमन राइट्स की बात नहीं करता, पर जब Israel अटैक का जवाब देता है तब अभी पूरी दुनिया की मीडिया ह्यूमन राइट्स की बात कर रही है। तो क्या ह्यूमन राइट्स सिर्फ पैलेस्टाइन के लिए है, Israel के लिए नहीं है?
वो बाकी के तो ह्यूमन है ही नहीं। देखिए <laughs> रिलीजियस डॉक्ट्रिन के हिसाब से non believer is not a human being, ठीक, काफिर बोलो, जो भी लेबल लगाओ, बेसिकली uh, जो आपके ग्रुप में नहीं है, नॉन बिलीवर है, तो he is not worthy to have any kind of a right.
अच्छा, काफिर है।
तो that's a that's a blanket suppression of treatment between believers and non believers. तो that is based on religious doctrine, मतलब इसका कुछ नहीं कर सकते, that is what it is.
Ankit ji, ये पूरी वॉर के बाद जब मैं आम लोगों से मिलता हूँ, बातें करता हूँ, तब जो आपका मेन फोर्टे है इकोनॉमिक्स, तो लोग थोड़ा चिंता इसलिए करते हैं कि जैसे रशिया यूक्रेन का जैसे वॉर हुआ उसके बाद सारी चीजों के प्राइसेस बढ़ गए, जो नॉर्मल हर एक की जिंदगी में इफेक्ट कर रहे हैं, चाहे वो किसी भी देश में रहता हो। तो क्या इस वॉर के बाद भी ऐसा ही होगा? Because we are not ready for another escalation of prices.
देखिए, जब भी world में कॉन्फ्लिक्ट होता है कहीं भी, तो ऑब्वियसली सप्लाई चेन्स डिसरप्ट होती है।
हम्म,
तो आपको एक बात समझना है कि उसका इन्फ्लेशन का इम्पैक्ट स्पेशली कमोडिटीज़ में तो आएगा ही, और जब गल्फ में होता है तो क्रूड ऑयल तो ऑब्वियस है कि ऊपर जाएगा, तो that is a part of transport cost, crude oil जो है, तो सारे प्रोडक्ट्स में थोड़े थोड़े प्रपोर्शन में उसका इम्पैक्ट दिखेगा।
अच्छा, हम्म, ठीक है,
बट जहाँ तक सवाल अब यूक्रेन वाले कॉन्फ्लिक्ट का है, क्योंकि मुझे लगता है कि पूरा फोकस अब Israel और हमास वाले कॉन्फ्लिक्ट पे चला गया है, और यूएस कांग्रेस में से जिस प्रकार के ऑफिशियल स्टेटमेंट्स आ रहे हैं, लग रहा है कि अब वो थक चुके हैं ज़ेलेंस्की के साथ।
हम्म, राइट,
<laughs> तो बहुत फंडिंग हो चुकी, तो ऑफिशियल स्टेटमेंट आया है, we are at the end of the rope, that ये वर्ड इस्तेमाल हुआ है।
<laughs> okay,
तो मुझे लगता है कि ज़ेलेंस्की को जो है अब व्लादिमीर पुतिन के साथ एक पीस अग्रीमेंट पे वर्क करना शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि जल्द से जल्द वो कॉन्फ्लिक्ट कंप्लीट होगा,
मतलब वॉर लंबी नहीं चलेगी।
उन्हें जल्दी कंप्लीट कर लेना चाहिए, because
ठीक है,
जब सप्लाईज की कोई हेल्प ही नहीं है तो आप कितना खींच पाओगे?
हम्म। ठीक है।
और फिर आउटकम तो स्टार्टिंग से सभी को पता था क्या आउटकम आना है, एवरीबडी न्यू it.
ट्रू।
और तो मुझे लगता है कि पुतिन के साथ कुछ ना कुछ नेगोशिएशन स्टार्ट होना चाहिए। और मैं कुछ न्यूज़ सुन रहा हूँ कि ज़ेलेंस्की आ रहे हैं और व्लादिमीर पुतिन भी शायद समिट के लिए आ रहे हैं, not relevant to this, but वो तो एक बड़ी समिट के लिए आ रहे हैं। जो मैंने प्रेडिक्शन दिया था कि रशिया के साथ अब नॉन डिफेंस ट्रेड में बहुत बढ़ने वाला है, क्योंकि देखो पूरा geopolitics फ्लिप हो चुका है।
ठीक है।
Now Russia is going to be one of the richest country after the financial reset, क्योंकि मैक्सिमम नेचुरल रिसोर्सेज उसके पास है, कमोडिटीज वाइज
really? हाँ, दुनिया का सबसे ज्यादा पानी भी उसके पास है।
जी। और वो आर्कटिक मेल्ट होगा, वहां से जो ट्रेजर निकलेगा और नए सी लेन्स, वो सारे पे डोमिनेशन रशियन मिलिट्री का होगा।
हम्म। ओके।
तो as long as natural resources और commodities is concern, Russia will become among the top rich economies. तो geopolitics अब फ्लिप हो चुका है। अब अब वेस्ट की ओर हम डिफेंस के लिए देखेंगे और वो भी डायरेक्ट परचेज नहीं होगा, that will be tech transfer और जॉइंट प्रोडक्शन।
हम्म हम्म। ओके।
ओके, और रशिया की ओर हम नॉन डिफेंस ट्रेड की ओर देखेंगे, जहां पे पीपल टू पीपल टाइज, मतलब एजुकेशन को रिकॉग्नाइज करना, एक दूसरे के लीगल रेगुलेशन को रिकॉग्नाइज करना, uh, भारतीय बिजनेसमैन के लिए रेड कार्पेट welcome, क्योंकि this is what I expect in the coming years.
okay.
तो बहुत नेचुरल है कि वो होगा।
हम्म। मतलब आप कम से कम ये Israel और पैलेस्टाइन का वॉर लंबा खींचे ऐसा नहीं देख रहे हैं।
नहीं, ये मैस क्लीन अप हो जाना चाहिए, बट थोड़े गैप के बाद ईरान वाला हम कॉन्फ्लिक्ट देख सकते
किसके साथ? Israel के साथ?
हैं Israel के साथ, along with obviously US intelligence and supplies and action.
okay. Palestine का एक एनवॉय, हमने एक खबर पढ़ी कि वो लोग बोल रहे हैं कि ये क्राइसिस को ठीक करने में India बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकता है। तो पैलेस्टाइन भी India की ओर देख रहा है कि हम थोड़ा उनमें कुछ पीस करवा सकते हैं। आपको क्या लगता है?
देखिए, जहाँ तक भारत का रोल का सवाल है, तो जब तक दोनों पार्टीज अग्री नहीं हो जाती ऐसे किसी रोल के लिए, तब तक मुझे नहीं लगता भारत खुद से कोई इनिशिएटिव लेगा।
हम्म। हम्म।
तो पहले हमें सिग्नलिंग चाहिए Israel से और फिर पैलेस्टाइन से।
राइट।
पैलेस्टाइन तो इनवाइट करेगा, विक्टिम तो हमेशा से इनवाइट करेगा।
हम्म। हम्म।
तो अब जब आपने टेरर अटैक किया Israel के ऊपर, तब भारत को पूछा था क्या?
<laughs>
तो जब अब मार पड़ रही है तब आपको भारत याद आ रहा है।
ट्रू ट्रू
तो ठीक है, जब दोनों पार्टी जब कंसेंसस हो जाएगा कि भारत का ऐसा कुछ मीडिएशन का रोल हो सकता है, we are open to that.
हम्म पर अभी नहीं।
I don't think so.
Thank you Ankit ji एक बार फिर से आने के लिए, और हमारे दर्शक आपको हर बार बहुत पसंद करते हैं।
जी,
Thank you.
जय हिंद।
जय भारत।